यह पांच कारण आपको इन्फरटाइल बना सकते हैं नपुनसक बना सकते हैं इसके बारे में आज बात्चीत करेंगे मेरा में दूक्टर दीपक किलेकर में मनोविकार सेख्स्रोग सम्मोहन तथा व्यस्तन मुगी तक यह महाराष्ण में मुंबई पुने अकुला यहां प्रैट्रिस करता हूं स्पर्म काउं जो है शुक्राणू वह हमारे वीरे में रहते हैं और साथ से एक्सोबीस मिलियन पर एमेल मतलब छे करोड से बारा करोड एक एमेल में रहते हैं कम से कम 15 करोड होना जरूरी है ताकि बच्चा पैदा करने में प्रॉब्लम नहीं आएंगे मतलब बच्चा यह होना है फर्टिलिटी यह चाहिए तो मिनिमम्म 15 करोड होना ही होना है उसके उपर कितने भी रहत भी चलते हैं और स्पर्म को जो टेम्परेचर चाहिए वह चाहिए जैसा बॉडी टेम्परेचन हमाना 37 डिगरी सेल्सियस है तो उसको चाहिए 34 35 34 35 तो इसलिए फिर वो बॉडी से जो व्रुषान हो है वो दोनों नीचे लटके हुए है जिसमें मतलब दो व्रुषान है उसमें फिर स्पर्म की पैदाशे होती है अब ऐसा है कि स्प चाहिए वर सेमें बाहर निकलना नहीं चाहिए मतलब 5 दिन पहले ना 6 किया हो रहाना चाहिएि माध्य कालना च्याय। महद्तर घंटें स्पैंग के पहले समें स्पर्म करके हो हम नंद olv कर लाइक हो पार सब्सक्त कर दो हो एक ही दिन पर MA लिजांगा और बाद में तेस्टिंग के लिए सीमेन गया तो उसमें शुक्रानों कम मिल सकते हैं। फिर उसरा शेरीक बीमारी है। बदन में कोई ना कोई बीमारी है, बुखाराय हुआ है, या फिर कोई मतलब गलथान हुआ है बदन या और कोई बीमारी है, उसके वज़े से भी शुक्रानों की संख्या कम हो सकती है इसके अलावा हम पांच कारण देखेंगे तो वो कौन से है कि जिसमें जिसके वजह से आपको शुक्रानों की संख्या सीमेन में मतलब धातु में कम निकलेंगे तो पहला कारण है कि आपको यदि कोई बड्रक्स की लत हो जैसमें मेरी जुन है फिर अल्कोहल है सिग्रेट है तंबाखु तो इसके दिले लथ है तो इससे स्पर्म काउट कम हो सकता है दूसरा ओबेशिती मोटा पाल मोटे लोगों में थोड़ा कम रहता है स्पर्म काउट तो मोटा पाल कम करना पड़ेगा और मोटाबा कम करने से स्पर्म काउट में फैदा होता है तो जैसा मैंने पहले बता है कि भी शराब ढारू सिगरेट बिडी सब बंद करना पड़ेगा तो पहला है ड्रग्स या शराब दूसरा है कि मोटाबा तीसरा जो है वो है यह आप क्या एंस में स्ट्रेस में स्पर्म कान कम JHody ना उस समय स्पर्म काने कि निकन जेल्डाना एस लिए जिनको बच्ची नहीं Hen और जिनको आईवेफ के लिए तैयार करते हैं तो उनको बुलते कि भई स्ट्रेस ने होना वो दिनों में बिल्कुल शान्त दिमाग होना तान तना ने होना जगड़े जंजट करके सेक्स करने का नहीं और उस समय वो स्पर्मकॉन कम हो सकता है तो भावनिक तना भावनिक कि लोग गरम वातावन में काम करते हैं तो मतलब सेगड़ी के पास में या जो भी लोग यह कुक है बर्नर गैस शेगड़ी बड़े-बड़े भट्टी के पास में काम करते हैं बहुत ही हीट में काम करते हैं तो उनको स्पर्मकॉन कम हो सकता है जैसे ट्रक ड्राइवर है त vide आततरण बहुत गरम है तो वहां भी स्पर्म कोटS और किपा उनीन, तो यह सब बाते जो है कि यह भाते इम देखते है कि Гण कौन्सी से बात है कि जिसके स्पर्म काउंड कम हो सकता है तो वह दी हमने टाल दिया उसके उपर गौर किया और फिर बाद में सेक्स किया वो पिरेड में ओविलेशन होता है वो पिरेड में सेक्स करना जरूरी है और ओविलेशन का होता है कि MC का दीन जो है वो पहला दिन पकड़ना ज में चार-पांच दिन है इसमें सेक्स होना जरूरी है और भी ठोड़ा फ्री चाहिए तो दस्वे से सतरा ऐसा भी बोलते हैं 10th day, MC चालो होने का जिन पहला दिन, वहां से 10 वा दिन किनो, वहां से 17 जिन तक आप sex करते हैं, तो बच्चा होने के चांसे बहुत ज्यादा होते हैं, और उसमें हमने ये सावधान भरतनी चाहिए, और ये सावधान ले तो भी स्पर्म काउन अच्छा रहेंगा, और उसमें बच्चे होने के चांसे ज्यादा होंगे, तो फिर fertility के चांसे बहुत ज्यादा हैं, तो हम इसका पालन करते हैं, तो बहुत बड़ा फायदा होंगा, और आपको जो भी है, मतल़ जिनको बच्चे का होने का problem है, स्पर्म काउंट काम है, तो उनोंने ये सावधान ने देखी उसका पालन किया तो definitely इसका फायदा होना ये वीडियो आपको अच्छा लागा तो जरू जिनको बच्चे होने का प्राब्लम है इन फटिलीटियों को जरू शेयर करो उनको फायदा हो जाएगा Thank you very much झालन कि भीडियों को जरू इसका ये वीडियों कि अच्छा इसका प्राब्लम है झालन कि अप्यों कि अच्छा आएगा